तो आज हम मैंसक का नहीं वो सम्स करेंगे कल मैंने आपको सम बोले थे 12, 13, 14 ठीक है आज जो हम सम करने जा रहे हैं 15, 16, 17 and 18 सम तो तेखते हैं 15 सम में क्या है राइट का नमबर जस्ट भीफोर और आपको पता है 200 से पहले क्या आता है बिटा 199 और 200 के बाद क्या आता है 201 अच्छा आप बताओ next है 344, 344 से पहले क्या आएगा before क्या आता है 343 और आप्टर में क्या आएगा 345 वेरी गुड आपको बोले जाएट भीटा सेम आपने इसका C पाट भीगा ठीक है next है आपके पास 16 सम how many two digits numbers are there before 100 100 से पहले कितने two digit number बनते हैं यह मैंने अभी आपको पिछले भी करवाय था तो 100 से पहले कितने two digit बनते हैं 90 कितने बनते हैं 90 कैसे 10 से लेके 99 तक 10 से लेके 99 तक कितने numbers बन गए आपके पास 90 तो two digit number कितने बने 100 से पहले 90 very good next है write the smallest and the largest three digit number write their number names also सबसे बहले बेटा जब भी आपको सबसे largest number बनाना है तो largest number अगर आपको three digit अगर आपको one digit का largest number क्या होता है nine तूडीजिट का largest number में कितने nine बनते हैं टू नाइट थू नाइट थिजिट के largest number में त्रिपण लाइट गोधिट के largest number में four nine ये क्या होता है largest number सबसे जो largest number बनाना हो तो जितने digit का बनाना है उतने 9 बना देते हैं अब अगर आपको smallest number बनाना हो तो smallest number क्या है सबसे चोटा number क्या ओता है 1, 2 digit का बनाना है तो 1 के साथ 1, 0 अगर आपको 3 digit का बनाना है तो 1 के साथ 2, 0 और 4 digit का बनाना है तो one के साथ three zero यह बन जाते है आपके पास four digit का smallest number तो अभी हम sum में देखते हैं Sum में क्या है write the smallest and the largest three digit number write their number names also हमें तो सिर्फ three digit का पूछ रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे हम क्या लिखेंगे three digit का smallest number क्या हो गया वह बताय था one zero zero तो यानि क्या smallest number क्या बन गया one hundred तो हम इसको number names में लिखते है number names कैसे होते है one hundred ओके अब हमें क्या लिखना इसका largest number three digit का largest number वह कितना हो जाएगा nine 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 तो क्या बन गया nine hundred ninety nine तो ऐसी क्या तो होगे आप इसका number ने लिख होगे nine hundred ninety nine तो आपके बाद इस तमारता हो जाएगा ओके बिटा तो अभी मैंने आज आपको कौन-कौन से सम्क्रवा है fifteen sum sixteen seventeen उतके बाग है eighteen sum eighteen sum तो ऐसे आप लोगों ने किया हुए बिटा पहले four forty five तो उसका मतलब क्या है four hundred expanded form plus forty plus five किया हुए ना आप सबने तो आपने इसको ऐसे expanded form में लिख तो आज के लिए बिटा आपने यहीं sum करने है fifteen sixteen seventeen and eighteen बाइ बिटा